हेलो बच्चों, welcome back in my YouTube channel. बच्चों, टॉपिक है image formation by concave mirror. Okay, सबसे पहले फर्स्ट केस देखते हैं। When the object is placed between pole and focus of the concave mirror. बच्चों, जब हम ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच प्लेस्ड करते हैं तो ऑब्जेक्ट की इमेज बिहाइंड द मिरर बनती है और ये वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है। इरेक्ट मतलब बिल्कुल सीधी और वर्चुअल मतलब ऐसी इमेज जिसको हम स्क्रीन पर फाइंड ना कर सकें। इसके अलावा जो इमेज बनती है वो मैग्नीफाइड बनती है, मीनिंग ऑब्जेक्ट से इमेज का साइज बड़ा होता है। ओके, गॉट इट। अब आते हैं नेक्स्ट केस पर। When the object is placed at the focus of concave mirror. Okay बच्चों, जब भी हम ऑब्जेक्ट को फोकस पर प्लेस्ड करते हैं तो ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो इन्फिनिटी पर बनती है और ये इमेज रियल एंड इन्वर्टेड होती है। यहाँ रियल इमेज मीनिंग ऐसी इमेज जिसको हम स्क्रीन पर फाइंड कर सकें और इन्वर्टेड इमेज मीनिंग ऐसी इमेज जो उल्टी बने, उसको हम बोलते हैं इन्वर्टेड इमेज। ओके, और इसके अलावा बच्चों ये इमेज हाईली मैग्नीफाइड होती है, मीनिंग ऑब्जेक्ट के कंपेयर में बहुत बड़ी बनती है। ओके, गॉट इट। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट केस पर। When the object is placed between focus and center of curvature. Okay बच्चों, जब भी हम ऑब्जेक्ट को focus and centre of curvature के बीच में रखते हैं तो जो ऑब्जेक्ट की इमेज होती है वो beyond the centre of curvature बनती है। ये रियल और इन्वर्टेड होती है और मैग्नीफाइड होती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट केस पर। नेक्स्ट केस है when the object is placed at the center of curvature of a concave mirror. Okay बच्चों, जब भी ऑब्जेक्ट को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर पर प्लेस्ड करते हैं तो ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनती है वो भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनती है और ये इमेज रियल एंड इन्वर्टेड होती है और same size as the object होती है। Okay, got it. Next case, when the object is beyond the center of curvature of the concave mirror. Okay, तो बच्चों जब भी ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड प्लेस्ड किया जाता है तो ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो between the focus and centre of curvature बनती है। ये रियल एंड इन्वर्टेड होती है और स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट होती है। ओके, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट केस पर। नेक्स्ट केस है when the object is at infinity. Okay, जब भी हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पर प्लेस्ड करते हैं तो ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो फोकस पर बनती है और ये इमेज रियल एंड इन्वर्टेड और much smaller than the object होती है। ओके, गॉट इट। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।